नेक्स्ट है हमारी exercise-19B। तो यहाँ पर हम histogram से रिलेटेड क्वेश्चंस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि histogram होता क्या है। तो histogram डाटा को ग्राफ पर रिप्रेजेंट कराने का एक मेथड होता है। देखिए जो histogram होता है ना, वो लगभग bar_graph के जैसा ही होता है, क्योंकि दोनों में बार्स का यूज किया जाता है। बस इन दोनों में डिफरेंस इतना है कि bar_graph में जो बार्स होती हैं उनके बीच में तो गैप होता है, लेकिन यहाँ पे जो histogram है ना, इसकी बार्स के बीच में कोई गैप नहीं होता है। मतलब जो बार्स बनती हैं histogram की, वो एक दूसरे से बिल्कुल चिपक के बनती हैं, ठीक है। अब देखिए जो histogram है ना, इसमें जो क्लास इंटरवल होते हैं उनको राइट किया जाता है हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अलोंग, और फ्रीक्वेंसीज जो होती हैं उनको राइट किया जाता है वर्टिकल एक्सिस के अलोंग। देखिए डाटा को ग्राफ पर रिप्रेजेंट कराने का ना हमारे पास कई मेथड्स होते हैं, लेकिन हम यहाँ पर बात कर रहे हैं किसकी, histogram की। तो हमें ये पता होना चाहिए कि histogram का यूज कब किया जाता है, तो ये पता कर लेते हैं। तो histogram का यूज किया जाता है जब ऑब्जर्वेशंस क्लास इंटरवल में हों, ठीक है ना। उसी कंडीशन में हम क्या करेंगे, histogram का यूज करेंगे। अब देखिए इसको अच्छे से समझने के लिए हम क्या करते हैं, exercise-19B का देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 1। तो यहाँ पर हमें एक स्कूल के 35 टीचर्स की एज का डिस्ट्रीब्यूशन दिया गया है, जिसको हमें histogram पे रिप्रेजेंट कराना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने इस ग्राफ पर जो इसके हॉरिजॉन्टल एक्सिस हैं और वर्टिकल एक्सिस हैं उनको ड्रॉ कर लिया है। तो अब हमें क्या करना है, यहाँ पे इसके जो क्लास इंटरवल दिए गए हैं उनको हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अलोंग राइट करना है। तो ये कहाँ से दिए गए हैं, ये दिए गए हैं 25 से शुरू हो रहे हैं और 50 तक जाते हैं, ठीक है ना। मतलब पहला जो इसका इंटरवल है वो दिया गया है 25 टू लेस देन 30 और इसका जो हाईएस्ट है वो दिया गया है 45 टू लेस देन 50 तक। तो मैं इनको शुरू कर लेता हूँ यहाँ से 25 से, ठीक है ना। कहाँ से, 25। तो ये हो जाएगा इसका यहाँ पे 25 और ये हो जाएगा 30, 25 टू 30, ठीक है। ये हो जाएगा कितना यहाँ पे 30 टू 35, मतलब ये 30 हो गया तो ये 35, 5 5 का गैप है इनमें, ठीक है ना। तो मैं यहाँ पे ऐसा राइट ही कर देता हूँ इनको, ये 40, ये 45 और ये यहाँ पे 50, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ना इनमें तो 5 5 का गैप है, लेकिन इसमें यहाँ से ये तो ओरिजिन है इसका, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा गैप हो गया 25 का, तो इसलिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, किंक बनाएंगे एक, ठीक है। तो ये मैं किंक बना देता हूँ यहाँ पे एक, ये बन गई, ठीक है। तो यहाँ से शुरू हो गया ये। अब हम क्या करेंगे, इसके जो यहाँ पे वर्टिकल एक्सिस है, ठीक है ना, तो वर्टिकल एक्सिस के अलोंग हम इसके जो यहाँ पे नंबर ऑफ टीचर्स दिए गए हैं उनको राइट कर लेते हैं। तो जब इसकी frequency को देखते हैं ना हम यहाँ पे, तो जो लोवेस्ट frequency है वो तो दी गई है 1 और हाईएस्ट frequency दी गई है 12। तो हमें कहाँ तक लेना है, ये हाईएस्ट 12 तक लेना है। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, एक एक का गैप लेके चल दूंगा यहाँ से। तो ये हो जाएगा मेरा 1, ये हो जाएगा यहाँ पे 2 और ये 3, ये यहाँ पे 4, ये 5, ये 6, 7, 8, यहाँ पे ये इस तरह से नाइन, ये टेन, ये इलेवन और ये ट्वेल्व, ठीक है, ट्वेल्व तक ले लेंगे हम यहाँ पे। तो ये क्या है यहाँ पे, ये है नंबर ऑफ टीचर्स, ठीक है, क्या है ये नंबर ऑफ टीचर्स, हम यहाँ पे राइट कर देंगे इस तरह से नंबर ऑफ टीचर्स। और ये क्या है यहाँ पे, ये है एज इन ईयर्स, ठीक है, यहाँ पे राइट कर लेंगे एज इन ईयर्स। अब कर लेते हैं इसको। तो यहाँ पे 25 टू 30 के कितने हैं, 25 टू लेस देन 30 ये है 12, कितने हैं ये 12 है। तो बना देते हैं इसको यहाँ तक 12 तक, ठीक है ना, यहाँ तक। तो लाइन खींच लेते हैं इसकी, यहाँ से पहली एक, एक लाइन तो ये खींच लेते हैं 25 से, और दूसरी खींच लेते हैं हम कहाँ से, 30 से। तो ये रहा इसका 30, ठीक है भाई, ठीक है, इसको पूरा कर देते हैं हम यहाँ पे। अब दूसरा है हमारा 30 टू 35, कहाँ पे है दूसरा, 30 टू 35। तो 30 टू 35 ये कितना है, 11 है। तो 11 कहाँ है यहाँ पे, ये रहा 11, ठीक है। तो इसी से बिल्कुल चिपक के बनाएंगे हम यहाँ पे। तो इनको कर लेते हैं यहाँ पे, ये लाइन खींच लेते हैं। तो ये लाइन खींच गए यहाँ पे और इसको कंप्लीट कर लेते हैं, ठीक है। इसके बाद जो इसका तीसरा इंटरवल है वो है 35 टू लेस देन 40, तो ये कितना है, 8 है यहाँ पे। तो ये 35 है और यहाँ तक ले लेते हैं 8, ठीक है ना, यहाँ से। तो कंप्लीट कर लेते हैं इसको हम यहाँ पे। तो ये लाइन आ जाएगी इधर। अब कर लेते हैं इसको कंप्लीट। तो ये 35 टू 40 हो गया। 40 टू 45 में आएगा हमारे पास 1, ठीक है। तो इसको हम यहाँ पे ले लेते हैं, इसमें 1 है तो ये इसका 1 आ गया, ठीक है भाई। अब क्या है, 45 टू 50 ये कितने हैं, ये है 3, तो ये 3 आ जाएगा हमारा। तो इसको पूरा कर देंगे यहाँ तक, ठीक है, और यहाँ से इस तरह ले लेंगे इसको और ये हो जाएगा कंप्लीट। तो इस तरह जो यहाँ पे इनका histogram पे रिप्रेजेंट हो जाएगा 35 टीचर्स का एज। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर 2। तो यहाँ पे हमें एक frequency table दी गई है जिसके लिए हमें एक histogram बनाना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने जो इसके हॉरिजॉन्टल एक्सिस हैं और वर्टिकल एक्सिस हैं उनको ड्रॉ कर लिया है। तो अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो इसके क्लास इंटरवल हैं इनको हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अलोंग राइट करेंगे। तो यहाँ पे जो इसके क्लास इंटरवल हैं वो हमें दिए गए हैं 0 टू 10 से लेके 50 टू 60 तक, ठीक है। तो मैं राइट कर लेता हूँ यहाँ पे, यहाँ पे तो आ जाएगा देखिए 0, ठीक है ना, और ये आ जाएगा 10, ये आ जाएगा 20, ये 30, ये यहाँ पे 40, ये 50 और ये 60, ठीक है। तो इस तरह से हो जाएगा 0 टू 10, 10 टू 20, 20 टू 30, इस तरह से, ठीक है। अभी हम यहाँ पे क्या कर लेते हैं, इसकी जो फ्रीक्वेंसीज हैं उनको राइट कर लेते हैं। तो इसकी जो मिनिमम frequency है वो दी गई है यहाँ पे 5 और मैक्सिमम दी गई है 25। तो इसलिए हम यहाँ पे ना 5 5 का गैप ले लेते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा इधर क्या 5, ये हो जाएगा यहाँ पे 10, ये हो जाएगा 15, इसको ले लेते हैं हम 20, और ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, ये हो जाएगा यहाँ पे थर्टी, ठीक है। आप आगे तक लेना चाहते हैं आगे, आगे तक ले सकते हैं, अदरवाइज आप ट्वेंटी फाइव तक भी यहाँ पे छोड़ सकते हैं इसको। अब यहाँ पे क्या करना है, हमें देखना है इसके फर्स्ट इंटरवल में, तो ये है जीरो टू टेन, ठीक है। इसकी frequency कितनी है यहाँ पे, ये है फाइव, तो फाइव कहाँ पे, ये कंप्लीट हो जाएगा इधर जीरो टू टेन के लिए, ठीक है। तो ये मैं बना दूंगा यहाँ पे, ठीक है भाई, तो ये आ गया। दूसरे में हमें क्या दिया गया है, टेन टू ट्वेंटी के लिए जो frequency है इसकी वो है टेन, ठीक है। तो टेन टू ट्वेंटी के लिए कितनी हो जाएगी, टेन हो जाएगी। इसी के साथ चिपक के बनाना है तो ये हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। इसी को बढ़ाते थे थोड़ा और ये आ जाएगा इस तरह से। तो टेन टू ट्वेंटी में आ गए हमारे पास कितने, टेन। अब यहाँ पे है ट्वेंटी टू थर्टी, तो ट्वेंटी टू थर्टी हमारे पास कितने हैं, ये हैं, इसकी frequency कितनी है, ट्वेंटी है। कितनी है इसकी frequency, ट्वेंटी। तो यहाँ तक बढ़ा देता हूँ मैं इस वाले को पहले, ठीक है, ट्वेंटी टू थर्टी। तो ट्वेंटी टू थर्टी हमारे पास आ गए हैं ट्वेंटी। अब हम देख लेते हैं थर्टी टू फोर्टी की जो frequency है वो कितनी है, वो है ट्वेंटी फाइव। तो इसको बढ़ा देते हैं थोड़ा यहाँ पे आगे हम, और ये आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, ठीक है। इसको कंप्लीट कर लेते हैं, स्केल की हेल्प से हेल्प से कर लेते हैं इसको। तो ये आ गया ट्वेंटी फाइव। अब यहाँ पे जो फोर्टी टू फोर्टी फाइव है वो दिए गए हैं ट्वेंटी, ठीक है। तो ट्वेंटी यहाँ पे हो जाएगा हमारा फोर्टी टू फोर्टी फाइव के लिए, ये हो जाएगा ट्वेंटी, ठीक है। कंप्लीट कर लेते हैं इसको यहाँ पे, ये इस तरह से। अब देखिए इसका जो फिफ्टी टू सिक्सटी है उसकी जो frequency वो कितनी है, वो है टेन। तो इसको कंप्लीट कर लेते हैं हम यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे आप राइट कर सकते हो, ये तो है हमारे पास क्या, इसके क्लास इंटरवल, क्लास इंटरवल, और ये यहाँ पे दिया गया है इसकी frequency, ठीक है ना। मैं राइट कर दूंगा यहाँ पे frequency. तो इस तरह से जो ये टेबल है इसको हमने histogram पे ड्रॉ कर लिया है। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर थ्री। तो यहाँ पे हमें एक frequency table दी गई है जिसके लिए हमें एक histogram बनाना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने जो इसके हॉरिजॉन्टल एक्सिस हैं और वर्टिकल एक्सिस हैं उनको ड्रॉ कर लिया है। तो अभी हम क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पे जो इसके क्लास इंटरवल दिए गए हैं उनको इसके हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अलोंग राइट करेंगे। तो मैं यहाँ पे राइट कर लेता हूँ। देखो इसके जो क्लास इंटरवल हैं वो दिए गए हैं जीरो टू फाइव से लेके ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव तक, ठीक है। तो ओरिजिन से शुरू हो रहे हैं यहाँ पे, तो इसलिए मैं राइट कर दूंगा यहाँ पे जीरो, ठीक है। और ये हो जाएगा फाइव, कहाँ तक जाते हैं ये, ट्वेंटी फाइव तक जाते हैं। तो ये हो जाएगा इसका टेन, ये यहाँ पे फिफ्टीन, ये ट्वेंटी और ये ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो इस तरह से हो जाएगा zero to five, five to ten, ten to fifteen, fifteen to twenty and twenty to twenty five. अब हम क्या करते हैं, इसकी जो frequency है उसको ले लेते हैं। तो frequency यहाँ पे दी गई है मिनिमम कितनी, फाइव, और मैक्सिमम दी गई है ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो हम यहाँ पे फाइव फाइव के गैप के अकॉर्डिंग ले लेते हैं। तो ये हो जाएगा यहाँ पे कितना, फाइव, ठीक है। ये ओरिजिन है इसका, तो ये जीरो, ये जीरो टू फाइव हो जाएगा, यहाँ पे मतलब जीरो टू फाइव का मतलब यहाँ पे पाँच का गैप हो जाएगा, यहाँ पे दस, यहाँ पे पाँच का होगा तो ये टेन हो जाएगा। इसी तरह से ये फिफ्टीन, ठीक है, पाँच पाँच का गैप लेके चलेंगे यहाँ पे, और ये हो जाएगा ट्वेंटी, ये ट्वेंटी फाइव और ये थर्टी। अब देखिए यहाँ पे इसकी जो क्लास इंटरवल है ना उसको देखते हैं। तो यहाँ पे जीरो टू फाइव के लिए जो frequency है वो कितनी दी गई है, वो दी गई है टेन, ठीक है। तो ये जीरो टू फाइव रहा मेरा, और यहाँ पे इसकी जो frequency है वो है टेन। तो मैं यहाँ पे इसकी लाइन खींच लेता हूँ, यहाँ पे एक कंप्लीट कर देता हूँ इसको, तो ये आ गया। अभी जो इसका नेक्स्ट है फाइव टू टेन, ठीक है ना, जो इसका यहाँ पे इंटरवल है फाइव टू टेन, इसकी frequency कितनी दी गई है, ये दी गई है ट्वेंटी फाइव। तो ये रहा हमारा ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो यहाँ पे लाइन खींच लेते हैं अभी, और इसको खींच लेता हूँ मैं ये वाली लाइन को फाइव टू टेन के लिए, ठीक है, कंप्लीट कर देते हैं इसको यहाँ पे। अभी देखिए यहाँ पे टेन टू फिफ्टीन के लिए जो frequency है वो है नाइन, तो ये टेन टू फिफ्टीन के लिए हो जाएगी नाइन। अब यहाँ पे नाइन कहाँ पे लें हम, तो नाइन देखो जब हम इसको देखते हैं ना, यहाँ पे जो इसकी जो ये एक बॉक्स है इसमें ना छोटी छोटी दस लाइनें दी गई हैं, तो यहाँ पे मैंने पाँच पाँच का गैप लिया है, तो इसका मतलब जो दो लाइन है वो एक को रिप्रेजेंट करेंगी, ठीक है ना। तो ये तो हो जाएगा यहाँ तक टेन। अब टेन से दो लाइन कम ले लेंगे यहाँ से यहाँ तक एक और ये दूसरी, तो यहाँ तक कंप्लीट करेंगे तब ये नौ हो जाएगा, ठीक है। तो मैं इधर ले लेता हूँ इसको और इसको कंप्लीट कर लेता हूँ मैं ऐसे हाथ से बना देता हूँ इसको, ठीक है। तो ये आ गया नाइन। अब फिफ्टीन टू ट्वेंटी के लिए जो हमारी frequency है वो कितनी है, वो है ट्वेंटी। तो खींच देते हैं यहाँ पे लाइन ट्वेंटी तक, ठीक है, इधर से एक और एक यहाँ से ट्वेंटी से, इसको कंप्लीट कर देते हैं। अब देखिए ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव जो हमारी frequency है वो कितनी है यहाँ पे, वो फाइव है, तो ले लेते हैं इसको यहाँ से ये फाइव। तो इस तरह से जो ये हमें टेबल दी गई है इसको हमने histogram पे ड्रॉ कर लिया है। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर फोर। तो यहाँ पर हमें एक frequency table दी गई है जिसके लिए हमें एक histogram बनाना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने जो इसके हॉरिजॉन्टल एक्सिस हैं और वर्टिकल एक्सिस हैं उनको ड्रॉ कर लिया है। अब हमें करना क्या है, यहाँ पे जो ये क्लास इंटरवल दिए गए हैं मार्क्स के लिए, इनको इसके हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अलोंग राइट कर लेना है। तो यहाँ पे ये किस तरह से दिए गए हैं, जीरो टू टेन से लेके फोर्टी टू फिफ्टी तक, ठीक है। तो ये इसका ओरिजिन है, तो यहाँ से मैं शुरू कर लेता हूँ जीरो एंड ये हो जाएगा कितना टेन, ठीक है। इसके बाद ट्वेंटी, ये हो जाएगा थर्टी, ये फोर्टी और ये फिफ्टी। तो इस तरह से हो जाएगा zero to ten, ten to twenty, twenty to thirty, thirty to forty and forty to fifty, ठीक है। इस तरह से हो जाएगा ये। अब देखिए यहाँ पे जो इसके नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं, ठीक है ना, जो इसकी frequency है वो किस तरह से दी गई है, वो दी गई है यहाँ पे मिनिमम तो इसकी फाइव है और मैक्सिमम है इसकी फोर्टीन। तो मैं एक काम करता हूँ, इसको ना दो दो के गैप से ले लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा ये टू, ठीक है, जीरो टू टू में दो का गैप है। इसी तरह से ये हो जाएगा फोर, ये हो जाएगा यहाँ पे सिक्स और ये हो जाएगा एट, यहाँ पे ये टेन, ये ट्वेल्व एंड ये फोर्टीन। आप आगे लेना चाहते हैं आगे ले सकते हैं, अदरवाइज इतना भी छोड़ सकते हैं, ठीक है ना, ये सिक्सटीन।
मैं राइट कर देता हूँ यहाँ पे, ये तो है क्या, मार्क्स, ये है मार्क्स, और ये क्या है इसका, ये है number of students, number of students, ठीक है। अब यहाँ पे हम राइट कर लेते हैं, तो जीरो टू टेन का जो इंटरवल है उसकी frequency कितनी है, इसकी है फाइव, ठीक है। तो फाइव कहाँ पे होगा, यहाँ पे देखिए फोर और सिक्स के बीच में होगा, तो ये यहाँ पे फाइव है, ठीक है, ये रहा, ये फाइव है यहाँ पे, तो खींच देते हैं यहाँ पे एक लाइन, ये आ गया। तो ये जीरो टू टेन के लिए आ गई इसकी frequency कितनी, फाइव। अब यहाँ पे जो नेक्स्ट इंटरवल है वो कितने का है, टेन टू ट्वेंटी, और इसकी frequency कितनी है यहाँ पे, ये है नाइन। तो नाइन कहाँ पे होगा, यहाँ पे देखिए एट और टेन के बीच में होगा ये, ठीक है ना, ये यहाँ पे। तो इसको कंप्लीट कर लेते हैं ये वाली लाइन को ऊपर तक, जिससे कि ये नाइन तक पहुंच जाए, टेन वाली। अब ट्वेंटी वाली को कर लेते हैं यहाँ पे, तो ये कितनी है यहाँ पे, नाइन तक कंप्लीट कर लेते हैं इसको यहाँ पे, ठीक है। तो टेन टू ट्वेंटी के लिए हो गया यहाँ पे नाइन। अब देखिए यहाँ पे ट्वेंटी टू थर्टी की frequency कितनी है, ये है फोर्टीन, तो फोर्टीन तक बढ़ा लेते हैं इसको यहाँ पे ट्वेंटी वाली को, ठीक है। तो ये हो जाएगा यहाँ पे, और इसको ले लेता हूँ मैं इधर। अब देखिए, हाँ इसको कंप्लीट कर लेते हैं। अब यहाँ पे थर्टी टू फोर्टी की जो frequency है वो है सेवन, तो सेवन कहाँ पे होगा, सिक्स और एट के बीच में, तो ये यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए एक लाइन खींच लेते हैं हम, ये रही, इसको कंप्लीट कर लेते हैं इस तरह से। अब देखिए इसका जो नेक्स्ट इंटरवल है वो है फोर्टी टू फिफ्टी का, तो इसमें जो इसकी frequency वो कितनी है, वो है फाइव, तो यहाँ पे हो जाएगी फाइव, फोर टू सिक्स के बीच, फोर और सिक्स के बीच में, ठीक है ना, ये फाइव। तो इस तरह से इस frequency table का जो histogram है वो कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर फाइव। तो यहाँ पे हमें एक histogram दिया गया है जिसके हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अलोंग दिया गया है number of books and vertical axis के अलोंग दिया गया है नंबर ऑफ पीपल। तो यहाँ पे हमें बताना है कि जो ये सर्वे है वो टोटल कितने लोगों पे किया गया है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो इसके कॉलम है इनमें देखेंगे, यहाँ पे नंबर लिखे हुए हैं, ठीक है। तो इन सबको हम क्या करेंगे, हम ऐड कर देंगे, तो जितने लोगों पे सर्वे किया गया है वो आ जाएगा। तो यहाँ पे मैं राइट कर देता हूँ, ठीक है ना। तो इसके पहले पार्ट में क्या पूछा गया है, टोटल कितने लोगों पे जो सर्वे है वो किया गया है। तो जीरो टू ट्वेंटी के लिए यहाँ पे आ रहा है वन और ट्वेंटी टू फोर्टी के लिए आ रहा है थ्री, सबको राइट करेंगे इनको। फोर्टी टू सिक्सटी के लिए आ रहा है ट्वेल्व एंड सिक्सटी टू एट्टी के लिए आ रहा है सिक्स एंड एट्टी टू हंड्रेड के लिए आ रहा है फोर। और जब इन सबको प्लस करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा वन और थ्री फोर एंड फोर और ट्वेल्व सिक्सटीन, सिक्सटीन और सिक्स कितना हो जाएगा, ये आ जाएगा ट्वेंटी टू एंड ट्वेंटी टू और फोर आ जाएगा ट्वेंटी सिक्स। तो टोटल यहाँ पर ट्वेंटी सिक्स लोगों पर जो सर्वे है वो किया गया है। अब यहाँ पे पूछा गया है इसके सेकंड पार्ट में कि ट्वेंटी से लेके सिक्सटी के बीच में जो बुक्स हैं वो कितने लोगों के पास हैं, ठीक है। तो यहाँ पे राइट करेंगे, देखो ट्वेंटी से लेके सिक्सटी तक, तो इसका मतलब क्या है ट्वेंटी टू सिक्सटी, ट्वेंटी के कितने आ रहे हैं यहाँ पे, ट्वेंटी और 40 के बीच में, ये लिख लेता हूँ मैं, 20 टू 40 के बीच में कितने हैं, ये हैं 3, और 40 टू 60 के बीच में कितने हैं यहाँ पे, ये हैं 12, ठीक है, कितने हैं, 12 हैं। तो ये टोटल हो जाएंगे 20 और 60 के बीच में, ठीक है ना, दोनों। तो कितना आ जाएगा, 12 और 3 15। तो 20 से लेके 60 के बीच में जो बुक्स हैं वो कितने लोगों के पास हैं, 15 के पास हैं। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर 6। तो यहाँ पे हमें एक histogram दिया गया है जिसके हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अलोंग दिए गए हैं टेस्ट के ग्रेड्स एंड वर्टिकल एक्सिस के अलोंग दिए गए हैं नंबर ऑफ स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे देखिए जो ये ग्रेड्स है ना, ये किस तरह से दिए गए हैं, ये दिए गए हैं 52 लेस देन 60। तो ये कितने बच्चों के आए हैं, ये आए हैं 3 बच्चों के। और 62 लेस देन 70 ये आए हैं 4 बच्चों के, 72 लेस देन 80 ये आए हैं 6 बच्चों के, 82 लेस देन 90 ये आए हैं 5 बच्चों के, एंड 92 लेस देन 100 ये आए हैं 2 बच्चों के। अब देखिए यहाँ पे इसके फर्स्ट पार्ट में हमें पूछा गया है कि 70 और 100 के बीच में जो बच्चों ने ग्रेड ली है वो कितने बच्चे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए 70 और लेस देन 80 के बीच में कितने हैं, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ 70 टू 80, ठीक है। ये कितने हैं, ये हैं यहाँ पे 6 बच्चे, एंड 80 टू 90 ये कितने बच्चे हैं, ये हैं यहाँ पे 5, एंड 90 टू 100 वाले कितने हैं यहाँ पे, ये हैं 2। तो टोटल कितना हो जाएगा इनका, ये हो जाएगा 6 और 5 11 और 2 13, ठीक है। तो इस तरह से 70 और 100 के जो बीच में बच्चे हैं वो हैं 13, ठीक है ना। मतलब जिन्होंने 70 और 100 के बीच में जो टेस्ट में ग्रेड लिया है वो कितने हैं, 13 है। अब देखिए इसमें जो इसका सेकंड पार्ट है उसमें क्या दिया गया है हमें, उसमें दिया गया है कि टोटल कितने बच्चों ने इस टेस्ट में पार्टिसिपेट किया है, ठीक है ना। टोटल यहाँ पे कितने बच्चों का टेस्ट लिया गया है ये हमें बताना है इसके सेकंड पार्ट में। तो जो जो भी यहाँ पे इसके क्लास इंटरवल में दिया गया है उनको राइट कर लेते हैं। तो 50 टू लेस देन 60 यहाँ पे 3 हैं, उससे अगले में 4 हैं, ठीक है ना। जो यहाँ पे ये बार दिए गए हैं इनमें नंबर लिखे हुए हैं, इसमें आपको फिगर में दिख रहा होगा, इनको सबको राइट कर लेंगे। तो पहले में 3, दूसरे में 4, तीसरे में 6, चौथे में 5 और पाँचवें में 2, सबको ऐड कर लेंगे तो ये आ जाएगा 3 और 4 7, 6 13 और 5 18 और 2 20, ठीक है। तो टोटल 20 बच्चों ने ये टेस्ट दिया है। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर 7। तो यहाँ पे हमें एक histogram दिया गया है जिसके हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अलोंग हमें दिया गया है hours of study and vertical axis के अलोंग हमें दिया गया है नंबर ऑफ स्टूडेंट्स। तो हमें क्या करना है, इस histogram को केयरफुली रीड करना है और जो यहाँ पे क्वेश्चंस दिए गए हैं उनका आंसर करना है। तो इसके ए पार्ट में हमसे क्या पूछा गया है, हमें पूछा गया है कि यहाँ पर टोटल कितने बच्चों पर ये स्टडी की गई है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे जब इस histogram को देखेंगे ना तो यहाँ पे जो ये बार दिए गए हैं इनमें नंबर ऑफ स्टूडेंट्स लिखा हुआ है कि 0 टू लेस देन 3 कितने बच्चे हैं यहाँ पे, ये है 10। तो मैं वन बाय वन लिखता जाऊंगा इनको, ठीक है ना, 10 एंड यहाँ पे 3 टू लेस देन 6 आवर स्टडी करते हैं, ये हैं 25 बच्चे, एंड 6 टू लेस देन नाइन आवर्स जो स्टडी करते हैं वो है फिफ्टीन बच्चे and nine to less than twelve hours study करते हैं वो हैं पाँच बच्चे और twelve to less than fifteen hours जो स्टडी करते हैं वो है एक बच्चा। और जब इन सबको प्लस करते हैं तो ये हमारे पास आता है फिफ्टी सिक्स। तो टोटल यहाँ पे जिन पे स्टडी की गई है वो है फिफ्टी सिक्स बच्चे। अब देखते हैं इसका बी पार्ट। तो बी पार्ट में हमसे क्या पूछा गया है, किस टाइम इंटरवल में सबसे ज़्यादा बच्चे पढ़ते हैं, ठीक है। तो कौन सा टाइम इंटरवल है वो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा इस histogram में, किसका जो यहाँ पे बार है वो सबसे बड़ा है, वो थ्री टू सिक्स का सबसे बड़ा है, ठीक है ना। Three to less than six hours वाला जो हमारे पास टाइम इंटरवल है उसमें सबसे ज़्यादा बच्चे पढ़ते हैं। तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा थ्री टू सिक्स वाला। कितने बच्चे पढ़ते हैं इसमें, इसमें पढ़ते हैं ट्वेंटी फाइव। इसी तरह से इसका सी पार्ट देखते हैं। तो सी पार्ट में देखिए क्या पूछा गया है, कौन से टाइम इंटरवल में सबसे कम बच्चे पढ़ते हैं। तो कौन सा टाइम इंटरवल है ये, ये है ट्वेल्व टू लेस देन फिफ्टीन, ठीक है। और कितने बच्चे पढ़ते हैं यहाँ पे, ये पढ़ते हैं एक ही बच्चा पढ़ता है यहाँ पे, ठीक है। अब देखिए इसके डी पार्ट में, तो डी पार्ट में हमसे क्या पूछा गया है, यहाँ पे पूछा गया है कि जो three to less than six hours वाला जो टाइम इंटरवल है वो nine to less than twelve वाले टाइम इंटरवल का कितना टाइम्स है, ठीक है ना। Three to less than six वाला time interval nine to less than twelve वाले टाइम इंटरवल से कितना गुना ज़्यादा है, ठीक है ना। मतलब इसका टाइम्स निकालना है हमें कि ये थ्री टू सिक्स वाला नाइन टू ट्वेल्व वाले टाइम से कितना गुना है। तो इसके लिए क्या करेंगे, थ्री टू सिक्स वाला लिख लेते हैं पहले। तो इसमें कितने हैं, ट्वेंटी फाइव बच्चे हैं, ये हमारे पास पहले भी आ चुका है। अब हमें क्या करना है, nine to less than twelve वाला निकालना है। तो इसमें कितने हैं, जब आप यहाँ पे histogram में देखते हैं तो यहाँ पे कितने हैं, इसमें nine to less than twelve में ये है फाइव, ठीक है। तो ये three to less than six वाला कितने टाइम से इसका, तो इसके लिए क्या करेंगे, ट्वेंटी फाइव को डिवाइड कर देंगे फाइव से, तो यह आ जाएगा फाइव। इसका मतलब ये होगा फाइव टाइम्स। तो ये थ्री टू सिक्स जो होगा फाइव टाइम्स होगा नाइन टू ट्वेल्व के। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर एट। तो यहाँ पे हमें एक histogram दिया गया है जिसके वर्टिकल एक्सिस के अलोंग दिया गया है number of girls and horizontal axis के अलोंग दी गई है उनकी हाइट्स सेंटीमीटर में। तो अभी हमें यहाँ पे क्या करना है, इस histogram को अच्छे से रीड करना है और जो यहाँ पे क्वेश्चंस दिए गए हैं उनको आंसर करना है। तो देखिए यहाँ पे इसके ए पार्ट में हमसे पूछा गया है कि टोटल इस क्लास में कितनी नंबर ऑफ गर्ल्स हैं, ठीक है। इस क्लास में टोटल नंबर ऑफ गर्ल्स हमें बतानी है जिन पे ये सर्वे किया गया है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो ये बार्स दिए गए हैं इनके इंटरवल को देखेंगे, ठीक है। तो 125 टू लेस देन 130 कितने बच्चे हैं यहाँ पे, ये है एक। तो इस तरह से हम सभी जो बार्स हैं इनको देखेंगे और उनको राइट कर देंगे। तो 125 टू लेस देन 130 कितने हैं यहाँ पे, ये है एक। मैं सबको राइट करता चलूँगा यहाँ पे। उसके बाद 130 टू लेस देन 135 ये कितने हैं यहाँ पे, ये है थ्री। उसके बाद 135 टू लेस देन 140 ये है फोर एंड 140 टू लेस देन 145 ये है सेवन। इसके बाद थ्री, इसके बाद थ्री एंड यहाँ पे ये वन। और जब इन सबको हम ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा कितना, ट्वेंटी टू, ठीक है। तो यहाँ पे जो ये क्लास है ना, इसमें ट्वेंटी टू गर्ल्स हैं। अब हमें क्या करना है, इसके सेकंड पार्ट को देखना है जिसमें हमें पूछा गया है कि यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो गर्ल्स हैं वो किस ग्रुप में है। तो जब हम histogram को देखेंगे ना, तो जो बार सबसे बड़ा है उसमें हमारे पास सबसे ज़्यादा गर्ल्स होंगी। तो ये कौन सा हमारे पास इंटरवल है, ये है 142 145 वाला, ठीक है ना। कौन सा 142 लेस देन 145 है, ठीक है ना। ये इसमें सबसे ज़्यादा गर्ल्स हैं। तो कितनी गर्ल्स हैं यहाँ पे, जब इसको देखेंगे histogram को तो यहाँ पे हैं 7। सी पार्ट में देखिए क्या पूछा गया है, किस इंटरवल में यहाँ पे सबसे कम गर्ल्स हैं, ठीक है ना, किस ग्रुप में। तो कौन सा ग्रुप है जिसमें सबसे कम गर्ल्स हैं, तो देखिए यहाँ पे ना दो ग्रुप बन रहे हैं, एक तो 125 टू लेस देन 130 बन रहा है, मैं यहाँ पे लिख दूंगा 125 130, और दूसरा बन रहा है 155। दोनों में सेम है, कितनी कितनी है यहाँ पे, एक एक है, तो मैं लिख दूंगा दोनों के लिए एक। अब देखते हैं इसके डी पार्ट में। तो डी पार्ट में हमें पूछा गया है कि 145 सेंटीमीटर और उससे ज़्यादा हाइट की कितनी यहाँ पे गर्ल्स हैं टोटल, ठीक है। तो 145 और उससे ज़्यादा, तो ये देखेंगे यहाँ पे, तो 145 से यहाँ पे मैं लिख देता हूँ more than, more than and equal to 145 centimetre, ठीक है ना, greater than and equal to 145 centimetre की कितनी गर्ल्स हैं यहाँ पे। तो ये होंगे देखो 145 टू लेस देन 150 कितना है, 3 है, एंड 150 टू लेस देन 155 ये भी 3 है, एंड 155 टू लेस देन 60 ये है 1। तो 3 3 6 और 1 7, तो यहाँ पे टोटल 7 गर्ल्स होंगी जो 145 से बड़ी होंगी या फिर उसके इक्वल होंगी।